करते हैं आज के बाजार की। बाजार में दो कारोबारी दिनों की तेजी पर आज ब्रेक लग गया है। निफ्टी ऊपरी स्तरों से 200 अंक गिरकर 18,100 के नीचे बंद हुआ। sensex और निफ्टी बैंक भी एक परसेंट की गिरावट के साथ बंद हुए। निफ्टी बैंक में सबसे ज्यादा गिरावट पीएनबी और बैंक ऑफ बड़ौदा के स्टॉक में दिखाई दी। मेटल इंडेक्स भी लगातार दूसरे दिन लुढ़क कर बंद हुआ। जेएसडब्ल्यू स्टील, हिंडाल्को के शेयर सबसे ज्यादा गिरने वाले शेयर रहे। निफ्टी रियल्टी इंडेक्स में भी सात दिन से चल रही तेजी आज थम गई है। इंडिया बुल्स और गोदरेज प्रॉपर्टीज में रियल्टी इंडेक्स में सबसे ज्यादा गिरने वाले स्टॉक्स रहे। बाजार में कैसा रहा आज का कारोबार, बता रही है हमारी सहयोगी मानसी दवे।
तो पूरे दिन उतार चढ़ाव और कमजोरी ज्यादा हावी होती दिखी। दो दिन की खरीदारी के बाद भारतीय बाजार में बुधवार का ट्रेडिंग सेशन जो है वेनसडे सेशन बिकवाली का दबाव झेला। मार्केट्स ने संभलने की कोशिश कई दफा की, लेकिन बाजार में सुस्ती जो है वो दिन भर छाई रही। अब फेड के मिनट्स जो आने वाले हैं उसके ठीक पहले कॉन्शियस भारतीय बाजार भी नजर आए और फ्यूचर्स में जहां खरीदारी थी बावजूद इसके हमने देखा कि मार्केट के सेंटिमेंट्स, डोमेस्टिक मार्केट के सेंटिमेंट्स जो है वो कमजोर दिखे। रिकवरी की कोशिश नाकाम और अगर आप इंडेक्स इंडिपेंडेंटली अगर देखें 18,000 के नीचे फिसलते हुए हमने दिन भर देखे। 18,100 के स्तरों को भी तोड़कर 18,042-43 के लेवल्स पर निफ्टी में कामकाज रहा। अब आइए सेक्टर स्पेसिफिक अगर बाजार की चाल को समझने की कोशिश करेंगे, हर सेक्टर हर पॉकेट में बिकवाली का दबाव रहा और बिकवाली सबसे ज्यादा हावी होती दिखी मेटल स्टॉक्स में। माइनिंग शेयरों पर लगातार दूसरे दिन हमने देखा गिरावट थी, जिसके चलते मेटल और माइनिंग पैक में बिकवाली का दबाव रहा। जेएसडब्ल्यू स्टील, कोल इंडिया, हिंडाल्को जैसे तमाम स्टॉक्स में लाल निशान के साथ हमने ट्रेड्स देखे। वहीं वेदांता और टाटा स्टील में भी 2 से 3% तक की बिकवाली ही हावी रही। नतीजों से ठीक पहले कंपनियों के क्वार्टरली अपडेट्स आना शुरू हो चुके हैं। छोटे मझौले बैंक्स के जो अपडेट आए उसके बाद हमने Banking स्पेस में अच्छा एक्शन देखा था, लेकिन Q3 में जहां एचडीएफसी बैंक के अपडेट्स आते दिखे उसके ठीक बाद भी हमने देखा कि ये कुछ तमाम स्टॉक्स थे जो कि आज बाजार को संभाल नहीं पाए। हालांकि अपडेट्स पॉजिटिव थे और अगर स्टॉक स्पेसिफिक मूव्स देखें सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन आज के सत्र में Divi's lab, Maruti, Shree cement, TCS और एचडीएफसी लाइफ जैसे काउंटर्स में दिखा। अच्छा, गिरते बाजार में भी लाइफ इंश्योरेंस प्लेस और साथ ही सीमेंट पैक में एक्शन था। आज दिन भर अल्ट्राटेक, श्री सीमेंट जैसे काउंटर्स थे जो कि हरे निशान के साथ ट्रेड करने में कामयाब रहे। बिकवाली गिरावट कहां से हाथ लगी? Reliance Industries, HDFC bank, Infosys, HDFC limited और आईटीसी जैसे स्टॉक्स थे जो कि लाल निशान के साथ बिकवाली का दबाव दिन भर झेल रहे थे। सेक्टर स्पेसिफिक बाजार की चाल को अगर समझने की कोशिश करेंगे, हमने सबसे पहले मेटल पैक में गिरावट झेली, उसके बाद हमने देखा फार्मा हो चाहे ऑटोमोबाइल स्पेस हो, आज हर सेक्टर हर पॉकेट में बिकवाली का दबाव जो है हावी होता हुआ ही दिखा और लाल निशान के साथ सबसे ज्यादा बिकवाली आईटी पैक में नजर आई। उसके ठीक पीछे एफएमसीजी प्लेयर्स गिरे, मेटल स्टॉक्स टूटे, पीएसयू बैंक और प्राइवेट बैंक स्पेस भी बाजार को संभाल नहीं पाए। फाइनल Closing मार्केट्स की जब हमने देखी, इंडेक्सेस में निफ्टी अठारह के लेवल्स पर क्लोज होता हुआ नजर आया। वहीं बयालीस हजार नौ सौ अट्ठावन के स्तर पर बैंक निफ्टी में भी करीब 500 अंकों की गिरावट ही हावी होती रही। चार पांच स्टॉक्स को अगर छोड़ दीजिएगा, निफ्टी 50 में हर स्टॉक में बिकवाली का दबाव ही देखने को मिला। तो ऑल इन ऑल गिरावट भरा सेशन और वीकली एक्सपायरी के ठीक एक दिन पहले बाजार आज टूटते हुए।